नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी के लेटेस्ट अपडेट के बारे में। पूरी अपडेट को जानने के पहले वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। वीडियो पसंद आए तभी लाइक करें, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं है तो वीडियो को डिसलाइक कर दें। लेकिन वीडियो को ओपन करने के बाद आपका कर्तव्य बनता है कि वीडियो को लाइक या डिसलाइक ज़रूर करें, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले, मैं आपको ऑथेंटिक जानकारी दूँ। आज प्रमुख खबरों के बारे में बात करूँगा जो आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। पहली खबर यूपीएसआई परीक्षा को लेकर है। यूपीएसआई परीक्षा पेपर में आज का स्कोर क्या रहा, इसके बारे में चर्चा करूंगा। D SSB PRT TGT PGT vacancy के सीटों के विवरण के संबंध में जानकारी दूंगा। यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से किस भर्ती के विज्ञापन की तैयारी की जा रही है, पहली नई भर्ती कौन सी होगी 2021 की, इसके संबंध में इस video में आपको जानकारी मिलेगी। reet में पदों की संख्या बढ़ाने को लेकर ज्ञापन दिया गया है, उसके संबंध में जानकारी मिलेगी। यूपीपीसीएस 2021 प्रीलिम्स के संबंध में जानकारी मिलेगी। Bihar police bharti main dhadhali के संबंध में जानकारी मिलेगी। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा।
सबसे पहले आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना, अगर आप यूपीएसआई परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, यूपीएसआई परीक्षा को qualify करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी तैयारी बहुत बेहतर हो जाए जिससे सिलेक्शन के चांस बढ़ जाएं, तो टेस्ट बुक की तरफ से आपके लिए ज़बरदस्त मॉक टेस्ट तैयार किया गया है। इस मॉक टेस्ट के जरिए आप अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं, जिससे आपके सिलेक्शन के चांस बढ़ जाएंगे। आपको बता दें, इस मॉक टेस्ट के लिए अब तक 2,76,000 अभ्यर्थियों ने दाखिला लिया है। टोटल टेस्ट दो सौ उनतालीस हैं, फ्री टेस्ट 11। यहाँ पर लिखा हुआ कि increase your selection rate to 50% with Testbook pass, more test practice plus exam confidence, get complete analysis and detailed solution. तो आपको इस मॉक टेस्ट को परचेज करना चाहिए। परचेज करने के बाद आपके सिलेक्शन के चांस बढ़ जाएंगे। परचेज करने पर आपको 30% का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप RCN कूपन कोड को यूज करते हैं। अन्य परीक्षा की अगर आप तैयारी करते हैं, SSC, railway, banking, UPSC, insurance, defence, police, teaching, state government and all other exam, तो भी आपके लिए बहुत ही बेहतर है। और आपको कूपन कोड कैसे यूज करना है यहाँ पर बताया गया है। अप्लाई कूपन पर क्लिक करेंगे तो आपको जो है कैपिटल में RCN लिखना होगा, 30% का छूट पा जाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट का लिंक दिया हूँ, उस वेबसाइट के माध्यम से आप जो है परचेज कर सकते हैं।
सबसे पहले मैं बात करूंगा Bihar police bharti main dhadhali को लेकर। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग बिहार के सब इंस्पेक्टर, सार्जेंट और जेल अधिकारी के परीक्षाफल में धांधली की शिकायत पर मुख्यमंत्री गंभीर। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग द्वारा सब इंस्पेक्टर, सर्जेंट व जेल अधिकारी पद की परीक्षा फल में त्रुटि की शिकायत की जानकारी होने पर मुख्यमंत्री सचिवालय ने कड़ा एक्शन लिया है। अपने परीक्षाफल में धांधली की शिकायत सरस्वती कुमारी, रामविलास सिंह, सुधीर कुमार, सुशील कुशवाहा, संजय पासवान, कोमल वर्मा, गणेश प्रसाद, अमित आनंद, प्रिया सिंह, संतोषी प्रसाद, सुमिता नंद, कल्पना सिन्हा, सुनील कुमार आदि ने लगाया था। पुलिस अवर सेवा आयोग ने एसआई सर्जेंट व सहायक कारा अधीक्षक पद के लिए नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की थी। मुख्य परीक्षा फल के प्रकाशन के बाद से अभ्यर्थियों ने परीक्षा फल में सही अभ्यर्थी को नहीं सिलेक्शन करने का आरोप लगाया था। इसको लेकर मुख्यमंत्री नाराज हो गए हैं। मुख्यमंत्री के निर्देश पर मुख्यमंत्री सचिवालय के अधिकारियों ने अभ्यर्थियों के आरोपों की जांच उनके कागजातों व जमा प्रतिवेदन से कराई तो दोनों को छोड़ सभी का आरोप सही पाया गया। तो मैं आपसे बताना चाहता हूँ, बिहार में भर्तियों में धांधली हो रही है, यह बात सत्य है। मुख्यमंत्री तक कानों तक बात पहुँच नहीं पा रही है। मुख्यमंत्री के कानों तक अगर बात पहुँच जाए तो इतनी बड़ी धांधली ना हो। जब जांच पड़ताल की गई तो जो आरोप लगाए गए थे वह सही साबित हुए। तो मुख्यमंत्री जी नाराज़ हैं, कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जा सकती है उनके खिलाफ जो इस तरह की हरकत किए हैं। अगली खबर यूपीएसआई परीक्षा को लेकर है। यूपीएसआई की परीक्षा आज से स्टार्ट है। आपको मालूम होगा कि परीक्षा तीन दिसंबर तक चलेगी। तेरह लाख से अधिक कैंडिडेट्स इस परीक्षा के लिए आवेदन किए हैं। कितने कैंडिडेट प्रतिभाग करेंगे या तो समय बताएगा। फिलहाल आज ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेटों ने परीक्षा में प्रतिभाग किया है, लेकिन मैं आपसे बताना चाहता हूँ, यह फर्स्ट शिफ्ट की जानकारी है। सेकंड शिफ्ट, थर्ड शिफ्ट की जानकारी मिलने के बाद मैं आपको अवगत कराऊंगा। फर्स्ट शिफ्ट में किस तरह के प्रश्न पूछे गए, सेकंड शिफ्ट में किस तरह के प्रश्न पूछे गए, थर्ड शिफ्ट में किस तरह के प्रश्न पूछे गए, उसके आधार पर एक स्कोर तैयार होगा और फाइनल स्कोर परीक्षा समाप्त होने के बाद मेरे द्वारा आपको बताया जाएगा कितना कट ऑफ जा सकता है, कितना कट ऑफ वाले क्वालिफाई कर सकते हैं। लेकिन आज का जो पेपर था उसका स्तर मॉडरेट था। कुछ लोग कहेंगे कि पेपर बहुत टफ था। मैं आपसे बताना चाहता हूं, अगर आप यूपीएसआई के लिए अप्लाई कर रहे हो तो आप लोअर पीसीएस और पीसीएस की तैयारी करके जाओ, तभी आपको सफलता मिल सकती है, अन्यथा आप सफल नहीं हो सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे और आज का स्कोर क्या रहा, कितना स्कोर करने वाले इस परीक्षा को क्वालिफाई कर पाएंगे। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, पहला प्रश्न था थाईलैंड की राजधानी के संबंध में, अकबरनामा लेखक के संबंध में, राज्यपाल का संवैधानिक अधिकार झंडा समिति, ज्ञानपीठ पुरस्कार, टोक्यो ओलंपिक से एक सवाल पूछा गया था, भाषा आयोग के संबंध में जानकारी मांगी गई थी, आयकर से जुड़ा सवाल पूछा गया था, अर्थशास्त्र से दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण है, अर्थशास्त्र बहुत ही महत्वपूर्ण है। के एस पुट्टास्वामी केस के संबंध में जानकारी मांगी गई थी, नवतेज सिंह जौहर केस के संबंध में जानकारी मांगी गई थी, केशवानंद भारती केस के संबंध में जानकारी मांगी गई थी, विटामिन डी के संबंध में पूछा गया था, सरला मुंदल केस के संबंध में जानकारी मांगी गई थी, जनगणना किस सूची के संबंध में जानकारी मांगी गई थी, जेंडर पार्क के संबंध में जानकारी मांगी गई थी। तो आज इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे। आप इसको देख लीजिए किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उसी बेस पर आप अगली तैयारी करिए। मैं आपसे बताना चाहता हूँ कितना स्कोर करने वाले इस परीक्षा को क्वालिफाई कर पाएंगे। देखिए यह आज का स्कोर है और फाइनल स्कोर परीक्षा समाप्त होने के बाद आपको देखने को मिलेगा इस चैनल के माध्यम से, जो कि ऑथेंटिक होगा, सौ फीसदी सही होगा। जितना मैं बताऊंगा उसी के आसपास कटाव जाएगा। देखिए आज इन्होंने एक से एक सौ पंद्रह से एक सौ उन्नीस का स्कोर किया होगा, वे क्वालिफाई कर जाएंगे। आज के पेपर को देखते हुए 115 से 119, अभी लगातार पेपर होगा, पेपर में किस तरह का सबका प्रदर्शन रहता है उसका एक आंकड़ा निकाला जाएगा और फाइनल कट ऑफ जो होगा वही सही होगा। आज के स्कोर के आधार पर मैं आपको जानकारी दे रहा हूं कि 115 से 119 अगर आपने किया है तो आप परीक्षा को क्वालिफाई कर चुके हैं। अगली खबर है reet परीक्षा को लेकर जिला कलेक्टर बाड़मेर को ज्ञापन दिया गया है। तृतीय श्रेणी अध्यापक भर्ती reet 2021 के पद वृद्धि बाबत। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि उपरोक्त विषय अंतर्गत निवेदन है कि जनहित में गहलोत सरकार द्वारा 2019 में इकतीस हज़ार पदों पर reet के मार्फत तृतीय श्रेणी अध्यापक भर्ती की घोषणा की थी, जिसकी परीक्षा सितंबर 2021 में संपन्न हुई थी। reet 2018 की तीन साल बाद reet 2021 भर्ती परीक्षा में 26 लाख अभ्यर्थियों ने भाग लिया, जो आज तक की समस्त भर्तियों में सर्वोत्तम संख्या है और घोषणा मात्र इकतीस हज़ार की है, जो कि अनुपातिक बहुत कम है। वर्तमान में प्रदेश में विभिन्न विद्यालयों में पचपन हज़ार से अधिक पद रिक्त चल रहे हैं और लाखों अभ्यर्थियों की मांग के अनुसार प्रस्तावित भर्ती में पद बढ़ाकर बेरोजगार युवाओं को सौगात दें। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, जिस तरह से मुहिम चलाया जा रहा है, जिस तरह से ज्ञापन दिया जा रहा है, इसका लाभ आपको मिलेगा और पदों की संख्या बढ़ेगी। इकतीस हज़ार से पद बढ़ेंगे इतना निश्चित है। कितने पद बढ़ेंगे या समय के अनुसार आपको पता चलेगा, समय अनुसार पता चलेगा, लेकिन इतना मानकर चलिए कि चालीस हज़ार से लेकर पचास हज़ार पदों पर भर्ती आएगी, इससे कम नहीं। तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। यहाँ पर देखिए DSSSB के द्वारा prt, tgt, pgt के पदों का ब्यौरा दिया गया है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। 12 नवंबर की खबर है। यहाँ पर देखिए पूरा डाटा दिया गया है किसमें कितने पद हैं। अगर आपको इस नोटिस को डाउनलोड करना है तो आप जो है DSSSB के आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर इस नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं। पदों के संबंध में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। आप इसे ज़रूर डाउनलोड करें और पूरा पढ़ें। एक और महत्वपूर्ण खबर है यूपी ट्रिपल एस सी की। यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से किस भर्ती का विज्ञापन सबसे पहले जारी किया जाएगा, सभी के जहन में एक सवाल है। देखिए, मेरे द्वारा बहुत पहले आपको जानकारी दी गई थी कि दो भर्ती के विज्ञापन पर काम चल रहा है, लेखपाल भर्ती और एएनएम भर्ती, लेखपाल भर्ती में नियमावली संशोधन करना पड़ेगा, ट्रिपल सी को ऐड करने के लिए बहुत कुछ परिवर्तित करना पड़ेगा, तभी लेखपाल भर्ती का नोटिफिकेशन आएगा। इसलिए सिलेबस सबसे पहले एएनएम का जारी किया गया है और एएनएम के नोटिफिकेशन पर काम शुरू हो गया है। एएनएम का नोटिफिकेशन आपको नवंबर के तीसरे सप्ताह तक देखने को मिलेगा। उसके बाद लेखपाल भर्ती का नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। देखिए, लेखपाल भर्ती का सिलेबस कब तक जारी होगा, तो लेखपाल भर्ती का सिलेबस जो है तीसरे या चौथे सप्ताह में जारी किया जाएगा और भर्ती आपको जो है दिसंबर के दूसरे सप्ताह में देखने को मिल सकती है। अब परीक्षा कब होगी, बहुत ही अहम सवाल है। तो देखिए, परीक्षा जिस भी मुख्य परीक्षा के संबंध में आप जानते हो, आप उसको ध्यान से सोचिए और समय देखिए कितना समय लगा है। मेरी जानकारी के अनुसार कि मुख्य परीक्षा में यानी कि जो मेंस होगा यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से कराया जाएगा, क्योंकि पीटी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा थी, उसके बाद मेंस होना है। मेंस 45 से 60 दिनों के बाद ही आयोजित किया जाएगा। तो जब भर्ती का विज्ञापन जारी हो उसमें आप जो है कम से कम 45 ऐड कर दीजिए, क्योंकि सिलेबस से जोड़ा जाता है, लेकिन मैं भर्ती विज्ञापन की बात कर रहा हूँ। भर्ती विज्ञापन में 45 ऐड करिए, उसके बाद ही आपकी परीक्षा होगी, उससे पहले परीक्षा नहीं होगी। नियम तो है कि जब सिलेबस जारी हो उसमें 45 से 60 दिन ऐड कर दीजिए, उससे पहले आपकी परीक्षा कंडक्ट नहीं कराई जाएगी। तो आप सिलेबस से जोड़ लीजिए, सबसे अच्छा है सिलेबस से जोड़िए और आपको जानकारी मिल जाएगी। इससे पहले आपकी परीक्षा होने वाली नहीं है। तो मुझे जानकारी यहाँ तक है कि दिसंबर के अंतिम या जनवरी माह में एएनएम भर्ती की परीक्षा होगी, कैंडिडेटों की संख्या कम रहेगी और देखिएगा सीटें खाली ना चली जाएँ तो कहिएगा। बहुत से ऐसे कैंडिडेट थे जो इंतज़ार कर रहे थे कि पीईटी को इससे हटा दिया जाए और पीईटी हट जाएगी, ये उम्मीद थी, लेकिन उम्मीद पर पानी फिर गया। पीईटी के अंतर्गत एएनएम भर्ती को कर दिया गया, जिसके कारण कभी काफ़ी अभ्यर्थी परेशान हैं और काफ़ी अभ्यर्थी जो सरकार से नाराज़ हैं। तो एएनएम भर्ती का विज्ञापन नवंबर के तीसरे सप्ताह में जारी करने की तैयारी है, तो आप लोग तैयार रहिए आवेदन करने के लिए। उसके बाद लेखपाल भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा। लेखपाल भर्ती के नियमावली के संबंध में जो मुझे जानकारी मिली है कि उस पर काम चल रहा है। अगली अपडेट है यूपीपीसीएस 2021 प्रीलिम्स रिजल्ट को लेकर काम चल रहा है। सत्तर फीसदी रिजल्ट का काम पूरा हो चुका है। परिणाम आपको कब तक देखने को मिलेगा तो मैं आपसे बताना चाहता हूँ, परिणाम आपको नवंबर के अंतिम और दिसंबर के फर्स्ट वीक में देखने को मिल जाएगा। नवंबर के अंतिम और दिसंबर के फर्स्ट वीक तक, यानी कि पंद्रह के पहले आपको परिणाम देखने को मिलेगा, पंद्रह दिसंबर के पहले, नवंबर के अंतिम और दिसंबर के फर्स्ट वीक में UPPCS prelims का परिणाम घोषित किया जाएगा, जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर है। अगर आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी चाहिए तो आप हमसे जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और पर सेलेक्ट करें, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।